Tier 1 qualifying nature का है, Final Selection में इसके नंबर नहीं जुड़ने वाले हैं, Final Selection में इसके नंबर नहीं जुड़ने वाले हैं। और टीयर 1 का डेट जो दिसंबर में है बालक और क्वालिफाइंग है, मैं आपको बता रहा हूं इसके पैटर्न में कोई बदलाव नहीं होगा। जैसा 2021 में पेपर आया है कुछ उसी तरह के पेपर की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी है। लेकिन क्वालिफाइंग नेचर का होने की वजह से इसको हल्के में मत लेना, क्वालिफाई नहीं कर पाओगे फिर। अगर तुमने प्री को हल्के में लिया कि ये क्वालिफाइंग है, तो मैं वादा करता हूं आपसे, आप गच्चा खा जाओगे प्री में भी। तो प्री की भी तैयारी आपको दिल से करनी पड़ेगी। दूसरा, जो इसके Marks हैं, पैटर्न वैटर्न सब सेम है, तो प्री के लिए तो ज्यादा डिस्कशन ही नहीं करना है, सब कुछ वही है, plus one minus point two five, same syllabus, same कहानी, सब वही है, एक घंटा और जितने क्वेश्चन होते थे 100 वगैरह वगैरह सब वही है, नथिंग नथिंग इज चेंजिंग, कुछ बदला नहीं है। निगेटिव मार्किंग, अच्छा देखो ये 2 नंबर कर दोगे ना, ये रेशियो में लिख दिया मैंने, इसको सही कर लो यार, वरना तुम कहोगे अरे सर डरा रहे हैं। ये 2 है ना, तो ये 2 होगा तो ये पॉइंट फाइव हो जाएगा, 1/4 लिखा था मतलब मैंने, मैंने कि 1/4 निगेटिव मार्किंग है आपकी एक तरह से, ठीक है। तो ये 2 और दशमलव दो पांच है, ठीक है, 2 और दशमलव दो पांच है, प्लस वन और पॉइंट टू फाइव, अ, नहीं कहने का मतलब है मेरा, ठीक है। इसको थोड़ा सा सही कर दे, वरना कोई बाद में कहेगा स्क्रीनशॉट लगा के देखो गलत गलत बता रहे हैं। 2 और पॉइंट फाइव है, ठीक है। ये है तो पैटर्न सब कुछ वही है, इसमें कोई चेंज नहीं है। तो आप जैसे प्री की तैयारी कर रहे थे करो। एक चीज और बताता हूं यार, जब Marks आते हैं ना, प्री के नंबर वो देंगे आपको, लिखा हुआ है उसमें कि आंसर की रिलीज होगी, सब कुछ होगा, तो वो नंबर देख के भी एक कॉन्फिडेंस आता है, भले ही वो क्वालिफाइंग हो। मान लिया तुम एक मॉक रन कर रहे हो ऐसे, हैं, तुम्हें पता है कि इसमें जीतूं या हारूं फर्क नहीं पड़ता है मुझे, जीतूं या हारूं मुझे फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर उसमें भी तुम जीतते हो तो मेंटालिटी पे फर्क बहुत पड़ता है। इसलिए प्रीलिम्स में जो नंबर जब डिक्लेयर होंगे ना तुम्हारे, तो जिनके नंबर मान लिया 170 180 होंगे प्री में, भले ही क्वालिफाइंग है, उनका कॉन्फिडेंस यहां होगा, फोड़ के आया हूं मैं फिर फोड़ूंगा। लेकिन जो 130 135 लेकर आएंगे, मैं गारंटी ले रहा हूं उनके अंदर उतना कॉन्फिडेंस नहीं होगा, भले ही उनको पता है कि ये क्वालिफाइंग है, वो ये कहेंगे कि यार टीयर 2 में चलो ठीक है तो क्वालिफाइंग का नंबर जोड़ेगा नहीं, आगे देख लेते हैं। होप है, अच्छी होप है कि भाई ये काउंटर 0 हो गया, बराबर हो गया, लेकिन कॉन्फिडेंस में बहुत फर्क आएगा प्री में अच्छा स्कोर करने से। इसलिए प्री में नंबर लेके आओ, प्री को हल्के में मत लेना, वो टोन सेट करेगा तुम्हारा एग्जाम निकालने का, समझे?
तो ये मत सोचो कि प्री की तैयारी नहीं करेंगे, बस 130 नंबर ही ले आएंगे। 130 लाने के टारगेट से अगर तुम प्री को नहीं पढ़ोगे ना, 110 भी नहीं आएंगे तुम्हारे, और होगा नहीं, लिख लो। इसलिए प्रीलिम्स को सीरियसली देना है, बिना प्री को निकाले मेंस नहीं दे सकते हो। मैंने यूपीएससी के एग्जाम्स में ऐसे ऐसे धुरंधर देखे हैं, प्री नहीं निकाल पाते, मेंस कहते हैं हम फोड़ देंगे। अरे जब प्री निकालोगे तब तो मेंस फोड़ोगे, मौका ही नहीं मिलेगा, गेट से घुसने ही नहीं देंगे तुमको। तो प्रीलिम्स का जो स्टेज है, क्वालिफाइंग स्टेज, सबसे खतरनाक स्टेज होता है। तुम्हारी कितनी भी तैयारी मेंस की हो, टीयर वन नहीं निकलेगा तो कुछ कर नहीं सकते। तो टीयर वन को भी फोड़ने का प्लान करो। आप एटीट्यूड रखो कि जहां मौका मिलेगा, वो चाहे प्रैक्टिस मैच हो, चाहे असली मैच हो, चाहे क्वालिफाइंग मैच हो, रन बनाएंगे, विकेट लेंगे, खेलेंगे बहुत दिल से, कैसा भी मैच हो। ये बात ध्यान रखना। प्री में भी अच्छा करना है आपको, हल्के में मत लेना, ठीक है।